श्रीमत भगवग गीत यथा रूप अध्याय ग्यारा श्लोक संख्या पैतालेश अद्रिष्ट पूर्वं रिशितो स्मिद्रिष्ट्वा भये नच प्रव्यत्थितम्मनों में तदेव में दर्शय देवरूपं प्रसीद देवेश जगन्निवास पहले कभी न देखे गए आपके इस विराट रूप का दर्शन करके मैं पुलकित हो रहा हूँ किन्तु साथ ही मेरा मन बहभीत हो रहा है अतहे आप मुझ पर किरपा करें और हे देवेश हे जगन्निवास अपना पूरुशोत्तम भगवत सरूप पुने दिखाएं अर्जुन को कृष्ण पर विश्वास है क्योंकि वे उनका प्रिय मित्र है और मित्र रूप में वे अपने मित्र के एश्वर्य को देखकर अत्यंत पुलकित है अर्जुन यह देखकर अत्यन्त प्रसन है कि उसके मित्र कृष्ण भगवान है और वे ऐसा विराट रूप प्रदर्शित कर सकते हैं किन्तु साथ ही वे इस विराट रूप को देखकर भगवीत है कि उसने अनन्य मैत्री भाव के कारण कृष्ण के प्रती अनेक अपराद किये हैं इस प्रकार भगवश उसका मन विचलित है यद्यपी भगवीत होने का कोई कारण नहीं है अतेव अरजन कृष्ण से प्रातना करता है कि वे अपना नारायन रूप दिखाएं क्योंकि वे कोई भी रूप धरन कर सकते हैं यह विराठ रूप बहुतिक जगत के ही तुल्य बहुतिक एवं नश्वर है किन्तु वेकूंट लोप में नारायन के रूप में उनका शाश्वत चतुरभुज रूप रहता है वेकूंट लोक में असंके लोक हैं और किर्ष्ण इन सब में अपने भिन नामों से अन्श रूप में विद्यमान हैं इस प्रकार अरजुन वेकूंट लोक के उनके किसी एक रूप को देखना चाता था निसंदे प्रतिक वेकूंट लोक में नारायन का स्वरूप चतुरभुजी है किन्तु इन चारो हातों में वे विबिन क्रम में शंक, गदा, कमल तथा चकर के चिन धरन की रहते हैं विबिन हातों में इन चारों चिन्नों के अनुसार नारायन भिन भिन नामों से पुकारे जाते हैं ये सारे रूप कृष्ण के ही हैं इसलिए अरजुन कृष्ण के चतरभुज रूप का दर्शन करना चाता है हरे कृष्ण ये सारे जाए ये सारे रूप का दर्शन करना चाता है